राजधानी दिल्ली के नरेला में हम DDA के ग्राउंड के अंदर मौजूद है। इस वक्त आपको बता दें छठ पूजा का महापर्व है, उसकी तैयारियां जोरों शोरों से यहाँ पर चल रही हैं। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पर काफी बड़ा एक टेंट लगाया हुआ है जिसके अंदर करीब दस हजार लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे। और साथ ही इसके इधर आप देख सकते हैं हमारे पास में एक ऐसा तालाब बनाया हुआ है जिसके अंदर काफी श्रद्धालु आएंगे और छठ पूजा करेंगे। छठ पूजा के साथ साथ में यहाँ पर तीन दिन तक जो भी यहाँ पर श्रद्धालु आते रहेंगे उनके रुकने की, खाने पीने की व्यवस्था यहाँ पर रहेगी। यहाँ पर जो जनहित सोसाइटी से हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं, उनका क्या कहना है। सर, जिस तरह तैयारियां चल रही है और आज तीसरा दिन, आज से कौन सी पूजा शुरू हो गई? बताया जाता है तीन दिन का त्योहार होता है
ये तीन दिन का त्योहार होता है। आज नहाई खाई है, यानी अब हर तरह से स्वच्छता आज से चालू होगा। उनकी घर की सफाई होगी, बर्तनों की सफाई होगी, जिस चूल्हे पे पकवान बनेगा उसकी सफाई होगी, और जो माता बहन व्रत करती है वो आज अपनी बाल को धोएंगे और हर तरह से स्वच्छता की त्योहार होती है। नहाई खाई का त्योहार इसे बोला जाता है और आज से त्योहार चालू है।
कल और परसों ये दो दिन कौन सी पूजा होगी?
कल खरना होता है, जो षष्ठी देवी की पूजा होती है। घर में षष्ठी देवी की पूजा होती है। दिन भर व्रत रहने के बाद रात को हमारी माता बहनें जो पूजा करती है वो गुड़ की खीर खाती है और उसके बाद फिर अगले दिन छठ पूजा शाम में अर्घ देती है और उसके अगले दिन सुबह में अर्घ दे करके ही वो व्रत को खोलती है। हम लोग ये एक्चुअली टेम्प्रोरी तालाब है, तो इसलिए हम गंगा का स्वरूप मान करके, माँ गंगा का आवाहन करके इस तालाब की शुद्धिकरण के लिए हम लोग कल यहाँ पे पूजा का आयोजन करते हैं। पूजा के साथ में हमारा कीर्तन भजन का टीम है, वो कीर्तन भजन करती है और यहाँ पे प्रसाद के लिए 500-600 आदमी के लिए खीर पूरी का आयोजन किया जाता है।
तो श्रद्धालुओं के लिए विनीत जी क्या यहाँ विशेष रहेगा, क्योंकि काफी बड़ा यहाँ पर जो एक सरोवर तालाब आपने बनाया है, काफी दूर से लोग यहाँ पर आएंगे, तो श्रद्धालुओं के लिए सुविधा क्या रहेगी?
देखिए, श्रद्धालु के लिए सबसे पहले तो मैं बता दूं कि श्रद्धालु के लिए संस्था द्वारा और और सरकार द्वारा हर बार बहुत अच्छी व्यवस्था की जाती है। यहाँ पे रुकने के लिए व्यवस्था की जाती है, शौचालय की व्यवस्था की जाती है, स्वास्थ्य कैंप की व्यवस्था की जाती है, एम्बुलेंस की व्यवस्था की जाती है। क्योंकि कई बार क्या होते हैं कि कई बुजुर्ग कभी बेहोश हो जाती है तीन दिन की व्रत में कुछ भी, तो यहाँ दो दो तीन तीन एम्बुलेंस की कैट्स की गाड़ी खड़ी होती है, डॉक्टर का टीम होता है, तो और रुकने के लिए रजाई गद्दे सभी चीज़ की व्यवस्था होती है।
टेंट की बात करें तो सर टेंट काफी बड़ा लगा हुआ है, काफी बड़ा पंडाल लगाया हुआ है, देख के लग रहा है हजारों लोग आएंगे। कितने लोग यहाँ आते हैं और इस साल कितनी संभावना है आने के लोगों की?
देखिए, हर साल यहाँ पे 50 से साठ हजार आदमी आते हैं। यहाँ बड़े दूर दूर से, पानीपत से, सोनीपत से, नोएडा से, पूरे नरेला क्षेत्र में, क्योंकि नरेला क्षेत्र में आपको पता है नरेला डीएसआईडीसी हुआ, बवाना डीएसआईडीसी हुआ और कुंडली एचएसआईडीसी हुआ। यहाँ पे पूर्वांचल के लोग काफी तादाद में रहते हैं और हर आदमी इस छठ पूजा से आस्था रखते हैं और इस ग्राउंड से, इस सोसाइटी से प्यार करते हैं, यहाँ आते हैं देखने के लिए।
रात के समय जो सांस्कृतिक प्रोग्राम होता है, हजारों लोग एक साथ होते हैं, तो उनको काबू करने के लिए, भीड़ को रखने के लिए, सुरक्षा के लिए आ, क्या कुछ बाउंसर या सीसीटीवी कुछ इस तरह का इंतजाम है?
देखिए, सबसे पहले उस भीड़ को काबू करने के लिए जो हम कलाकार बुलाते हैं, उनका स्वर, उनकी मिठास को सुनने के लिए आते हैं और वो मंत्रमुग्ध रहते हैं। उनको कुछ और दिखाई नहीं देता, उनको तो उस, क्योंकि अपने कलाकार, उनके कलाकार यूपी, बिहार, बॉम्बे से चल के आते हैं, तो वो इसमें होते हैं कि हमें गाना सुनना है। रही व्यवस्था अनहोनी की व्यवस्था के लिए यहाँ पे दिल्ली पुलिस के जवान होते हैं, सिविल डिफेंस के जवान होते हैं, हमारे बाउंसर होते हैं, हमारे सारे वॉलेंटियर्स होते हैं, हमारे यहाँ के जितने पदाधिकारी से वॉलेंटियर्स हैं सारे के सारे उस दिन एक सिपाही के रूप में खड़े होकर के कार्यक्रम को सफल बनाते हैं और सीसीटीवी लगे होती है और हर तरह की व्यवस्था होती है किसी तरह की अनहोनी से निपटने के लिए। वैसे भगवान सूर्य की प्रत्यक्षदर्शी भगवान सूर्य की पूजा है, अनहोनी से कोई संभावना होती नहीं है, फिर भी हम अनहोनी से निपटने के लिए तैयार रहते हैं।
हमारे साथ एक और पदाधिकारी बात करते हैं। सर, यहाँ अब तैयारियां कितनी रह गई हैं, क्योंकि अब पर आप बताया जा रहा है पूजा शुरू हो जाएगी आज से, तो कितनी कुछ तैयारियां रह चुकी हैं?
लगभग हमारी सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। छठ जैसे आप देख रहे हैं घाट का पूरा काम हो चुका है, पानी पूरी तरह से भरा जा चुका है। अब जो है थोड़ा बहुत सफाई का काम है जो एमसीडी डिपार्टमेंट कर रही है और टेंट का काम है जो टेंट वाले लगे हुए हैं। तो हमारे पास अभी टाइम है दो दिन का और हम जहाँ तक हमें लग रहा है हम ये दो दिन में पूरा अपना काम कंप्लीट कर लेंगे और हमारा पूरा पूरी तरह से हम तैयार रहेंगे अपने छठ व्रतियों के लिए।
जिस तरह दिल्ली में बढ़ता प्रदूषण है उसे कम करने के लिए सरकार अलग अलग तरह की मुहिम चला रही है, तो वो काफी बड़ा ग्राउंड, मिट्टी का ग्राउंड है, एक साथ हजारों लोग आएंगे तो धूल भी उड़ेगी, गाड़ियां भी आएंगी, धूल उड़ेगी, उस पर पानी छिड़कने का कुछ इंतजाम कराया जाए।
इसके लिए हमने हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट की है कि वो आज शाम से पानी का टैंकर का छिड़काव शुरू करें और आज, कल और परसों तीन दिन तक कम से कम दस टैंकर पानी का छिड़काव होगा और जितनी भी धूल मिट्टी है सारी नीचे बैठ जाएगी और उस दिन हम लोग किसी भी तरह के पॉल्यूशन नहीं हो, इसके लिए हम लोग पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं।
पूजा का समापन कब होगा और किस तरह होगा?
पूजा का समापन उगते सूर्य को अर्घ दे के होगा और ये संडे के सुबह मॉर्निंग में तीन बजे से लोग आना शुरू कर देंगे, लोग पानी में खड़े रहेंगे और सात साढ़े सात बजे तक ये जैसे ही सूर्य भगवान का उदय होगा, उदय होने के बाद उनका हम पूजा करके और पूजा को समाप्त करेंगे।
आप आज क्या कुछ शेष बचा है यहाँ पर?
अब बस टेंट का काम रह गया है और साफ सफाई जिसके लिए सभी लोग कर ही रहे हैं।
तो इनसे बात करते हैं। सर, यहाँ पर अब श्रद्धालु आने शुरू हो जाएंगे शाम के वक्त, तो उनके लिए क्या कुछ सुविधाएं दी जाएगी यहाँ?
उनके लिए जी पूरा टेंट और तालाब श्रद्धालुओं के लिए ही बनाया गया है।
हम्म,
जो अपना आएंगे पूजा करेंगे उनके लिए पूरी सुविधा है, टेंट है, हमारे वॉलेंटियर्स हैं, तो उनको बैठाने का जगह देने का काम हमारी सोसाइटी पूरा अच्छे तरीके से करती है।
हम्म, हम्म। तो ये जो तालाब का पानी है ये एक ही बार भरा गया है, इसको बार बार चेंज किया जाएगा?
नहीं, एक्चुअली में ये हमारा टेम्परेरी तालाब है, इसको यूज़ करने के बाद हम इसमें दोबारा मिट्टी भरवा देते हैं, जिससे कि इसमें कोई आगे यहाँ कॉलोनी है जो कोई हादसा ना हो।
ठीक, बिल्कुल। पूजा का पर्व है, आपको बता दें एक साफ सफाई का विशेष तौर पर ध्यान दिया जाता है। पूजा का पर्व है कि विशेष तौर पर साफ सफाई का इसमें ध्यान दिया जाता है और तीन दिन से ही यहाँ पर श्रद्धालु आने शुरू हो जाते हैं, पूजा करते हैं। आपको बता दें एक ऐसा पर्व है जो पूजा भगवान सूरज की होती है, वो सुबह और शाम दोनों ही समय उनको अर्घ दिया जाता है और पूरा को समा, पूजा को समापन किया जाता है। वैसे डबल AA News Delhi.